नमस्कार, मैं हूं मुस्कान उस्मानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी और हमारे खास पेशकश नगर संग्राम में आप सभी का स्वागत है। तो यूपी में दूसरे चरण के निकाय चुनाव को लेकर तमाम पार्टियों के प्रत्याशियों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है, क्योंकि 11 मई को जनता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो लगातार हमारी टीम भी प्रदेश के तमाम वार्डों में, तमाम मोहल्लों में पहुंच रही है, साथ ही वहां पर क्या विकास हुआ, कैसे विकास हुआ, ये जानने का भी प्रयास कर रही है। तो इसी कड़ी में जब हमारी टीम barabanki के टिकैत नगर पहुंची तो वहां हमारी मुलाकात वर्तमान समय में नगर पंचायत अध्यक्ष पद पर आसीन JagdishPrasadGupta से हुई। इस दौरान बीजेपी प्रत्याशी JagdishPrasadGupta इस बार भी चुनावी मैदान में उतरे हैं और एक बार फिर से वो चुनावी मैदान में उतरकर दोबारा से यानी कि चौथी बार जनता की सेवा करना चाहते हैं। यही वजह है कि लगातार वो जनता के बीच पहुंच रहे हैं, जनता से ज्यादा से ज्यादा समर्थन मांगने का भी प्रयास कर रहे हैं। तो barabanki के TikaitnagarNagar पंचायत सीट से पंचायत अध्यक्ष पद पर वो लगातार तीन बार से काबिज है। जी हां, JagdishPrasadGupta लगातार तीन बार से जनता को अपनी सेवाएं दे रहे हैं और लगातार वो चौथी बार भी चाहते हैं कि इस पद पर वो काबिज हो, जिससे वो जनता की ज्यादा से ज्यादा सेवा कर सके, अपने क्षेत्र का विकास कर सके और अपने क्षेत्र को एक आदर्श क्षेत्र बना सके। यही उम्मीद लेकर के वो इस बार लगातार जनता के बीच पहुंच रहे हैं और यही उम्मीद कर रहे हैं कि जब 11 मई को जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी तो वो उनके पक्ष में ज्यादा से ज्यादा वोट दे और उनको विजयी बनाए। तो वहीं इस बार हमारे साथ बीजेपी के प्रत्याशी JagdishPrasadGupta सीधे तौर पर हमारे साथ जुड़े हैं। सर, पहले तो मैं प्राइम टीवी पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं।
धन्यवाद।
जगदीश जी, मैं चाहती हूं कि आप पहले हमारे दर्शकों तक अपना परिचय खुद पहुंचाएं।
मैं JagdishPrasadGupta TikaitnagarNagar का निवासी हूँ। वर्ष 2000 में पहली बार सेवा का अवसर मिला है और मैं ये चौथा चुनाव नगर पंचायत अध्यक्ष का लड़ रहा हूँ।
जैसा कि आपने अभी जिक्र किया कि 2000 में पहली बार जनता ने आपको मौका दिया और लगातार आप तीन बार इस पद पर काबिज हैं, आपकी ये पूरी जर्नी कैसी रही?
बहुत अच्छी रही और मैंने, मैं ये कह सकता हूँ कि पहली बार जब सेवा का अवसर मिला मुझे तो टिकैत नगर में विकास की कहीं कोई किरण नहीं दिखाई पड़ रही थी। जनता मूलभूत सुविधाओं से वंचित थी और एक बड़े भरोसे के साथ जनता ने मुझको अपनी सेवा का अवसर दिया और मैंने प्रत्येक अपने कार्यकाल में तमाम नई नई योजनाओं को ला करके और टिकैत नगर में विकास की गंगा बहाने के साथ साथ जन कल्याण के तमाम कार्य मैंने किए हैं। ऐसा मेरा अपना रहा।
ठीक है जगदीश जी, अब आप चौथे बार अपनी दावेदारी भाजपा के तो भाजपा की तरफ से पेश कर रहे हैं, तो जब आप जनता के बीच जाते हैं उनका समर्थन मांगने, तो जनता जो है वो कितनी खुश होती है आपको देखकर?
जनता बहुत खुश है। इस कार्यकाल में विकास तो हमने हर कार्यकाल में किया, लेकिन अब की बार चूँकि देश में नरेंद्र मोदी जी जैसा यशस्वी प्रधानमंत्री और पूज्य योगी महाराज जी जैसे मुख्यमंत्री जिनका आशीर्वाद प्राप्त हुआ और हमारे माननीय सांसद जी और जो हम सबके लोकप्रिय यशस्वी विधायक हैं जो रात दिन जनता जनार्दन की सेवा में समर्पित रहते हैं, वर्तमान में राज्य मंत्री हैं माननीय सतीश चंद्र शर्मा जी, जिनका अभूतपूर्व सहयोग रहा, जिससे विकास तो हुआ चौमुखी, साथ में जन कल्याण के बहुत काम हुए।
हम्म।
चाहे वो प्रधानमंत्री आवास हो, 1600 प्रधानमंत्री आवास हमने दिया छोटी सी पंचायत में, सबको शौचालय, सबको विधवा वृद्धा दिव्यांग पेंशन, सबको राशन, सबको किसान सम्मान निधि, गैस सिलेंडर, सबको बिजली कनेक्शन निःशुल्क, तमाम जन कल्याण के काम हुए।
हम्म।
मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना में हमने अपने यहाँ की कन्याओं को ले जा करके जगह जगह पे जो लगी वहाँ पर ला जा करके उनको इक्यावन हजार दिलाने का काम किया। इसलिए मैं जब जनता के बीच में जाता हूँ तो उनका पूरा भरपूर आशीर्वाद प्राप्त होता है और मुझे और मेरे लोगों को, कार्यकर्ताओं को बहुत खुशी महसूस होती है।
हम्म। बिल्कुल जाहिर सी बात है कि आपने क्षेत्र का विकास किया होगा तभी लगातार जनता आपको चुनती हुई आई है, लेकिन इस बार आपके चुनावी मुद्दे क्या है जिसको लेकर आप जनता के बीच जा रहे हैं?
हमने हमेशा विकास किया है, जनता जानती है हमारे जीवन के बारे में कि जगदीश कैसा है। मेरा जीवन, मेरी ईमान, मेरी सच्चाई जनता के बीच में हर बच्चे बच्चे में है। और मैं, मैंने कोई बहुत वादा नहीं किया, मैंने यही कहा कि जो भी विकास के कार्य हैं चलते रहेंगे और जन कल्याण की जितनी योजनाएँ हैं वो निरंतर चलती रहेंगी। जो भी लोग वंचित रह गए हैं उनको भी वो लाभ पहुंचाने का काम करेंगे। और साथ साथ एक कन्या डिग्री कॉलेज की स्थापना और एक विशेष सुविधाओं से युक्त शादी घर का और एक पानी टंकी जो हमने इस कार्यकाल में जिसकी स्वीकृति हम करा करके माननीय मंत्री नगर विकास तक पहुंचा दिया था, जमीन वमीन सब उसमें चिन्हित हो चुकी है, उसको बनवाने का काम कर करके और जो नई हमारी बस्तियां बढ़ी हैं उनमें हम पाइपलाइन डाल के सबको शुद्ध पेयजल देने का काम और प्रत्येक वार्डों में हम ठंडा वाटर कूलर, शीतल पेयजल और शुद्ध पेयजल प्रत्येक नागरिक को उपलब्ध हो, इसके लिए प्रत्येक वार्ड में लगाने का हमने ये तीन चार मूलभूत बातें कही हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म।
बाकी सारे काम जो विकास है, जन कल्याण है, ये चलते रहेंगे। जनता जानती है कि जगदीश कहते नहीं, करने में विश्वास रखते हैं।
बिल्कुल जगदीश जी, आप एक लंबे समय से मेरी जानकारी के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, तो भारतीय जनता पार्टी में आप अपनी प्रेरणा का स्रोत किसे मानते हैं?
हमारे तो इस वक्त पूरे देश के और विश्व में जिनके जिनको लोग पूंज रहे हैं, ऐसे प्रधानमंत्री यशस्वी मोदी जी हैं और योगी जी हैं। बाकी तो भारतीय जनता पार्टी का एक एक सिपाही जो है आइकॉन है सबका।
बिल्कुल। जगदीश जी, जाहिर सी बात है कि आपने राजनीति में आने का मन बनाया होगा तो जनता की सेवा करने का मन बनाया होगा, लेकिन आपने ये कब तय किया कि आप राजनीति का ही रास्ता चुनेंगे जनता की सेवा के लिए?
नहीं, मैंने तो कभी ये भी नहीं सोचा था मुझे राजनीति करना पड़ेगा, लेकिन टिकैत नगर की इतनी दुर्व्यवस्था थी तो लोगों ने सोचा, मेरे चूँकि पूज्य पिताजी सामाजिक कार्यों को करते थे, व्यापार करते थे, लोगों को लगा इनके परिवार से अगर किसी को लाया जाएगा तो ईमानदारी से काम करेंगे, टिकैत नगर का एक बार कल्याण और विकास संभव होगा।
हम्म।
लोगों ने मेरे घर को घेरा और मैंने मना किया, फिर मेरा घर घेर लिया गया पूरा, हजारों लोगों ने घर घेर लिया कि लड़ना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा, और मैं लड़ा। मुझे राजनीति का कोई अनुभव भी नहीं था, लेकिन वही है कि सच्चाई से और मेहनत से काम किया जाए तो ईश्वर मार्ग स्वयं बना देता है। मैं एक कदम बढ़ा, भगवान ने चार कदम आगे बढ़ के मुझे मेरे हर काम को किया और फिर करते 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 हर बार जनता मुझे बार बार लड़ाती है और मैं लड़ता हूँ और मैं सेवा करता हूँ, बस ऐसे चल रहा है।
बिल्कुल जगदीश जी, जाहिर सी बात है कि लगातार अगर आपको जनता चुनती है तो वाकई में आपने क्षेत्र का विकास किया होगा। लेकिन अभी आपने बताया कि आप राजनीति में नहीं आना चाहते थे, लेकिन आखिरकार अब आप राजनीति में हैं और राजनीति में रहते हुए आप लगातार जनता की सेवा कर रहे हैं, लेकिन आप उस राजनीति में आने का श्रेय किसको देते हैं?
नहीं, राजनीति में आने का श्रेय अगर हम कहें तो सत्य बात है कि जनता का ही है। टिकैत नगर की जनता ने मेरे घर को घेर लिया था चारों ओर से और बिल्कुल वो लगा रहे थे कि लड़ना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा।
हम्म।
हमारे परिवार में माता जी सब लोग, हम लोग रोने लगे कि हम लोग राजनीति किए नहीं हैं, हम कैसे राजनीति करेंगे, हम लोग शुद्ध व्यापारी थे। लेकिन जनता ने कहा लड़ना, लड़े तो जनता ने ही चुनाव लड़ा।
हम्म।
पहली बार मात्र जो हमारे सामने प्रत्याशी थे, पंद्रह बीस वोट से उनकी जमानत बची थी, बाकी सबकी जमानत जब्त हो गई सारे दल की, दोबारा भी दोबारा किसी की जमानत नहीं बची। तो जनता हमें चुनाव लड़ाती है, जनता ही हमारा चुनाव लड़ती है। एक बात हमारा आपको आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि मैं जिस दिन मेरा नामांकन हो जाता मैं अपनी पर्स नहीं रखता हूँ। आज तक मैंने किसी को दस रुपये चुनाव के समय न दिया है, न कोई प्रलोभन दिया है, न जो आजकल चुनाव में प्रयोग होने वाली चीज़ें हैं उनका मैंने कभी प्रयोग, कोई मंच नहीं लगाता हूँ। केवल जनता के बीच में हाथ जोड़ के वोट मांगता हूँ और जनता अभूतपूर्व परिणाम बार बार देती है, इसलिए कि जनता मेरे एक एक विषय में जानती है।
बिल्कुल।
और मैं 24 घंटा रात दिन जनता के कार्य के लिए समर्पित रहता हूँ।
बिल्कुल जगदीश जी, जब जनता ने साल 2000 में आपको पहली बार मौका दिया था तो वो समय आपके लिए कितना चुनौतियों से भरा था?
नहीं, हमें तो बहुत डर लग रहा था, हम सोच रहे थे हम कहाँ फंस गए हैं राजनीति में, जिनसे लड़े थे बहुत प्रभावशाली थे और उनके आगे हम कहीं कुछ नहीं थे। लेकिन अब डर तो लग रहा था, लेकिन हम ये था कि अब जनता चाह रही अगर हो जाएंगे तो टिकैत नगर का कल्याण होगा और नहीं हो गए तो अपने घर का तो हम कल्याण कर ही रहे हैं। तो हो गए तो हमने नगर का काम और कल्याण किया, इसलिए बार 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 जनता लड़ाती है।
बिल्कुल, यानी कि डर से आपने पार तो पा लिया। बिल्कुल, उस समय आपने डर से तो पार पा लिया, लेकिन ये साल 2023 है, क्या इस वक्त आप किसी पार्टी को अपनी क्षेत्र में चुनौती मान रहे हैं जो आपका कड़ा प्रतिद्वंदी हो?
जी नहीं नहीं, हमारे यहाँ आपके चैनल के लोग हैं, देख लेंगे टिकैत नगर जा कर के विकास की जो चीज़ें हैं, जो जन कल्याण के काम हुए हैं।
हम्म।
और एक बात और बता दूं कि जितनी भी हमारी योजनाएं सर, केंद्र सरकार की, प्रदेश सरकार की हैं, जो हमारी पार्टी के मुखिया की सोच है जीरो टॉलरेंस पे, हमने शत प्रतिशत प्रयोग किया। हमारी किसी योजना में आवास, शौचालय, गैस, बिजली, किसी में सुई की नोक से किसी अधिकारी, कर्मचारी और स्वयं मैंने दस पैसे का भ्रष्टाचार नहीं किया। किसी कर्मचारी ने अगर गड़बड़ किया तो उस पर कार्रवाई करके हमने हटाने का भी काम किया है। इसलिए जो है कहीं कोई चुनाव नहीं है, जनता बिल्कुल टिकैत नगर का ऐतिहासिक परिणाम देने का मन बना चुकी है। सर्व समाज का भरपूर आशीर्वाद मुझको प्राप्त हो रहा है।
ठीक है जगदीश जी, अमूमन जनता ये सोचती है कि जो उनका प्रत्याशी है जिसे वो वोट देगी वो पांच साल के बाद ही सीधा उन्हें चेहरा दिखाएगा, लेकिन आपके साथ बिल्कुल ऐसा नहीं है क्योंकि आप जमीन से जुड़े हुए नेता रहे हैं। लेकिन जब आप राजनीति में आए तो लोगों को भरोसा दिलाना कितना मुश्किल था आपके लिए?
नहीं, हमने भरोसा दिलाने के लिए कोई ऐसा नहीं कभी सोचा। हमने बस ये सोचा कि जो हमारा दायित्व है उसको हम पूरे सच्चाई ईमानदारी से करें। रात दिन हमने विकास का चिंता किया, क्या क्या हम विकास कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ टिकैत नगर में ला सकते हैं, वो हमने लाया। और जनता की जो सरकार की योजनाएं थी, हमारे पूज्य योगी जी की, मोदी जी की, उनको हम अपने माननीय मंत्री जी के साथ लग करके और ला करके लोगों को समर्पित किया, तो अपने आप भरोसा कायम होगा। भरोसा कहने से कायम नहीं होता है, भरोसा काम करने से कायम होता है।
बिल्कुल।
तो हमने हमेशा काम को अपना उद्देश्य माना, अपने कर्तव्य का जो हमारा, चूंकि भगवान कृष्ण ने भी कहा है कि कर्तव्य करना चाहिए व्यक्ति का, हमने कर्तव्य किया, फल की कोई इच्छा नहीं की।
बिल्कुल।
वो हमेशा फल जितना कर्तव्य करता हूँ, ये ईश्वर कृपा उससे ज़्यादा मिलता है।
बिल्कुल जगदीश जी, अब निकाय चुनाव में बहुत ही कम दिन का समय रह गया है और लगातार आप जनता के बीच पहुंच रहे होंगे, तो आपने और क्या कुछ रणनीति बनाई है चुनाव के प्रचार के लिए?
नहीं, कोई नहीं, चुनाव प्रचार में केवल सुबह अपनी गाड़ी से चार पांच लोग निकलता हूँ, मोहल्ले में जाते हैं, मोहल्ले के लोग साथ में हो जाते हैं सब, और हाथ जोड़ के केवल वोट मांगता हूँ। स्टिकर और पोस्टर हमारे लगे हुए हैं, और इसके अलावा हमारा न कोई मंच हमें लगाने का प्रोग्राम है और न कोई और हमने संसाधन का प्रयोग किया है।
बिल्कुल, यानी कि आप जो लगातार सिर्फ जनता के बीच ही पहुंच रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है आपने काम काफी हद तक किया है, यही वजह है कि लगातार आप जनता के बीच एक लोकप्रिय नेता बनकर उभरे हैं। लेकिन अब मेरा सवाल आपसे ये है कि आपने विकास बखूबी किया, काफी ज्यादा विकास किया है, लेकिन वो कौन से अहम मुद्दे हैं जो आपको लगता है कि इस बार उस पर आप काम करना चाहते हैं?
नहीं, वही आपसे बताया कि अब की बार विकास तो जो है सतत प्रक्रिया है वो चलता रहेगा। हमने बताया कन्या डिग्री कॉलेज, एक आधुनिक सुविधाओं से युक्त शादी घर, प्रत्येक वार्ड में वाटर कूलर और पानी टंकी का स्वीकृति है, उसको फाइल मंजूर करा करके और एक टंकी और हो जाएगी तो जो प्रेशर कम है पानी का वो प्रेशर भी अच्छा हो जाएगा। और जो हमारी नई बस्तियां बसी वहाँ हम पाइपलाइन डला के उसमें 20 किलोमीटर पाइपलाइन का प्रावधान है, तो हम अपने आखिरी छोर तक वो जो छोटे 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 गलियां कहीं बची उन पर भी हम पेयजल शुद्ध पहुंचाने का काम करेंगे।
हम्म।
और अभी हम एक बात और बता दें कि अभी हमने एक नया प्रयोग किया अपने मन से, हमने दो हमारी अनुसूचित जात की बस्तियां हैं वहाँ हमने एक बड़ा सा ऊंचा स्ट्रक्चर खड़ा करवा के और उस पर एक बड़ी सी पानी टंकी रख के समरसेबल लगा के सेंसर सिस्टम से पेयजल की सप्लाई वो अनुसूचित जात के बस्तियों में करने का काम किया 24 घंटा।
हम्म।
और ये कार्यक्रम हमारा सफल रहा। अब हम अन्य बस्तियों में भी इस कार्यक्रम को अगली बार करेंगे।
अच्छा, जब आपने अपने इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी तो उस दौरान जो बस्ती के लोग थे उनकी कैसी प्रतिक्रिया आपको देखने को मिली थी और क्या आपको महसूस हुआ था?
प्रतिक्रिया इतनी अच्छी है कि हम आपसे क्या बताएं कि कभी-कभी हमें लगता है कि ईश्वर हमारी मेहनत से हमको ज़्यादा दे रहा है। जनता जनार्दन जिस तरीके से आशीर्वाद देती है और कहती भैया आप काहे दौड़ रहे हो, आप पाँच साल मेहनत की हो, अब बार बार ना हो, हम अभी आप ही को वोट देंगे, और आपने सब कुछ किया, हम आपको नहीं देंगे तो क्या करेंगे, भगवान नहीं माफ़ करेंगे। लोग इस तरीके से कह रहे हैं। कभी कभी हम हमारे आंसू आ जाता है कि हमने इतना नहीं किया जितना इनका भाव हमारे प्रति है। तो जनता बहुत खुश है और आप परिणाम आएगा तो आप देखेंगे, आपका चैनल भी देखेगा, आपको लगेगा कि नहीं अच्छा हो रहा है, अच्छा हुआ है, मैंने जो कहा वो सही है।
बिल्कुल, क्योंकि अमूमन बहुत कम ऐसे नेता होते हैं जिनको लेकर जनता काफी खुश होती है, क्योंकि अक्सर जब उनके नेता पहुंचते हैं तो उनमें खुशी एक अलग ही किस्म की होती है। और जाहिर सी बात है, अभी आपने जिक्र किया कि जब आप पहुंचते हैं तो लोग काफी खुश होते हैं, वो बल्कि आपको रोकते हैं कि बार बार ना आए। लेकिन जब लोगों के ये भाव आते हैं और आप जब क्षेत्र में निकलते हैं, वो वो पल आपके लिए कैसा होता है?
जी। बहुत सुखद होता है और मुझे अपने उन किए हुए कार्यों पर गर्व होता है। मैं ईश्वर को धन्यवाद देता हूँ और हमारी टिकैत नगर की जनता को भी मैं धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि आजकल जो चुनाव का कल्चर है, जिस तरीके से लोग हम देखते हैं ग्राम पंचायतों में दस दस लाख पाँच पाँच लाख खर्च करते हैं, और मेरा पूरे चुनाव में केवल जो है कार्यालय जहाँ हमारा है वहाँ पर एक जलपान का खर्चा और जो सरकारी फीस का खर्चा के अलावा हमारा एक रुपया कोई हमसे नहीं मांगता है और ना एक रुपया खर्चा होता है हमारा। और क्योंकि चूंकि राजनीति में मैं जो हूँ ना, राजनीति मेरा कोई शौक है और न राजनीति मेरा व्यापार है। राजनीति सेवा भाव से करता हूँ, क्योंकि जनता लड़ाती है, एक भरोसे के साथ लड़ाती है, एक विश्वास के साथ लड़ाती है। तो मेरा जीवन और मेरा रात दिन इसी में रहता है कि इनका भरोसा न टूटे, इनके विश्वास के साथ विश्वासघात न हो। इस प्रयास में मैं काम करता हूँ।
बिल्कुल जगदीश जी, अभी आपने एक एक शब्द का जिक्र किया, चुनावी कल्चर। हाँ, हमने देखा है कि अमूमन बहुत सारी रणनीतियों का इस्तेमाल होता है, साम दाम दंड भेद लगा दिया जाता है चुनाव जीतने में, तो आप उन प्रत्याशियों से क्या कुछ अपील करेंगे?
प्रत्याशी प्रत्याशी सब निराश है यहाँ पे।
हम्म।
प्रत्याशी यहाँ सब निराश हैं, जनता उनको बहुत रूखा जवाब दे रही है और यहाँ चुनाव प्रत्याशी के कुछ कहना उचित नहीं, जो प्रत्याशी हैं उनकी, उनके बारे में भी जनता जानती है, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो सब जनता जानती है।
बिल्कुल।
कोई उनका विशेष टिकैत नगर में जनता पर किसी किसी जनता पर उनको भरोसा, किसी जनता को उन पर भरोसा नहीं है।
ठीक है जगदीश जी, अब आप प्राइम टीवी के माध्यम से जनता से क्या कुछ अपील करेंगे?
हाँ, जनता से मैं हाथ जोड़कर यही निवेदन करता हूँ कि आप जिस तरीके से भरोसा विश्वास आपने हमेशा जगदीश पर किया है और हमने उस भरोसे को और विश्वास को कायम रखा है, पुनः आपने मुझे आशीर्वाद देने के लिए मैदान में उतारा है, आप भरपूर आशीर्वाद दीजिए और एक टिकैत नगर से संदेश और इतिहास बने और मैं आपके भरोसे विश्वास को कभी टूटने नहीं दूंगा, कभी आपके विश्वास के साथ विश्वासघात नहीं होने दूंगा और दिन रात अपने आप को खपा करके यहाँ से लेकर के दिल्ली तक जा करके जन कल्याण की और विकास की अधिक से अधिक योजनाओं को ला करके आपके श्री चरणों में प्रेषित करूंगा। आप सब मुझे भरपूर आशीर्वाद प्रदान करें, यही सबसे कामना करता हूं।
ठीक है जगदीश जी, मेरा एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि सन 2000 का टिकैत नगर और साल 2023 का टिकैत नगर, इन दोनों में अंतर जब आपने देखा होगा तो क्या सबसे बड़ा अंतर आपको दिखाई दिया?
जी, बहुत बड़ा अंतर आ गया है। अंतर इतना बड़ा आ गया है कि जमीन और आसमान में जो अंतर होता है वो अंतर आ गया है। आज टिकैत नगर में हर जगह शुद्ध पेयजल, हर वार्डों में गली गली में बिजली, बढ़िया लाइट, अच्छी सड़कें, सड़क, अच्छी नालियाँ, नालियों पे हमने स्टील की फोल्डिंग जाल, उन जालों को उठा करके धुलाई करवा कर ब्लीचिंग डलाने का काम, तमाम ऐसे काम किए कि टिकैत नगर बिल्कुल बदला बदला सा। जो लोग बाहर हैं लौट के आए पाँच साल बाद, पहले कार्यकाल में उन्होंने आके धन्यवाद दिया कि आपने तो टिकैत नगर बदल दिया। और ये ईश्वर कृपा रही, हमने कहा हम जब सच्चाई से आगे बढ़े कदम तो ईश्वर चार कदम आगे बढ़ के मेरे कार्यों को सफल करता रहा। टिकैत नगर बहुत बदल गया है।
बिल, बिल्कुल, यानी कि आप, आपने अपने क्षेत्र को आदर्श क्षेत्र बना दिया है, ये कहा जाए।
बिल्कुल बिल्कुल आदर्श है, आदर्श नगर पंचायत हमारी हो भी गई है।
बिल्कुल, तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है कि आपको इस बार भी जनता विजय बनाए। धन्यवाद जगदीश जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपने देखा कि लगातार जो हमारी टीम है, बिल्कुल बिल्कुल, तो आपने देखा कि लगातार जो हमारी टीम है वो हर एक क्षेत्र के साथ ही हर एक वार्ड में पहुंच रही है और वाकई में वहां के विकास की हकीकत क्या है ये जानने का प्रयास कर रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बहुत।
तो इसी कड़ी में जब हमारी टीम barabanki के TikaitnagarNagar पंचायत पहुंची तो वहां हमारी मुलाकात भाजपा के नगर पंचायत अध्यक्ष पर काबिज JagdishPrasadGupta से हुई। वो लगातार तीन बार से इस पद पर काबिज है और इस बार भी वो अपनी दावेदारी पेश करते हुए नजर आए और इस दौरान उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मैंने अपने बीते तीन कार्यकाल में सिर्फ जनता के विकास के लिए काम किया है, सिर्फ जनता के लिए ही काम किया है और ऐसे में अगर एक बार फिर से जनता मुझ पर भरोसा जताती है तो मैं हर एक वक्त, हर एक समय और हर एक घड़ी उनके लिए मौजूद रहूंगा। तो नगर संग्राम के हमारी आज के खास कार्यक्रम में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।